Hello everyone, this is Mohit Goyal, welcome to my study classes YouTube channel Guys, आज आप सभी लोगों को साथ में 4 important points discuss करना चाहूँगा अगर आप लोग 10th और 12th class के board के exam की त्यारी कर रहे हैं तो ये 4 points आप सभी लोगों के लिए very very important हुने वाली है देखें, सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा आप लोग जानते भी हैं इस बात को हमारी country में lockdown चल रहा है और ये पता नहीं है कि school, colleges, हमारी universities कब open होंगे तो हम लोग इस time पे क्या कर सकते हैं हम लोग focus कर सकते हैं online study पर काफी सारे student लोग जो है online study कर भी रहे हैं और कुछ student लोग ऐसे भी हैं जो online study नहीं कर रहे हैं देखिए अगर आप लोग इस time का आप लोग utilize करोगे तो आपके लिए बहुत जादे important होने वाला है देखिए अगर आप लोग इस time को utilize कर लेते हो जब आपके school open होंगे मालेजी आपके school जो है जुलाई में open होते हैं अगस्त में open होते हैं या मिड जुलाई में open होते हैं तो आपके लिए बहुत benefit रहेगा benefit जब रहेगा अगर आप लोग online study पढ़ते हैं मालेजी आप किसी भी तरीके से पढ़ रहे हो आपके teachers लोग आप सभी लोगों को पढ़ा रहे हैं चाहिए आप किसी भी YouTube चैनल को follow करें कहीं से भी किसी भी source को follow कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा benefit हो पाएगा अगर आप लोग online study अभी नहीं कर रहे हैं जब आपके school open होंगे तो उस दौरान आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा burden हो जाएगा इसपेसलि तेंथ और ट्विल्थ क्लास के लिए देखिए एक्जाम तो होने है चाहिए आपके एक मेने या दो मेने डिले रहे हैं पॉस्पन हो जाएं लेकिन एक्जाम तो आपके होंगे होंगे टेंथ और ट्विल्थ क्लास के मैं आपके 2021 के एक्जाम की बात कर रहा हूँ ठीक है और मैं आप लोगों को पहले पॉइंट मैं आपको पता दिया कि online study आपको compulsory है मस्ट है करने ही करनी है सेकंड पॉइंट मैं आप लोगों को बदले के चलना चाहूँगा सबसे पहले syllabus को देखिए बहुत सारी student लोग syllabus को go through नहीं करते हैं syllabus को देखते भी नहीं है यहां तक कि कुछ intelligent student भी है जो syllabus को नहीं देखते हैं इन student लोगो कि यह blender mystic हो सकती है ठीक है इसमें humble request लोग आप सबसे पहले syllabus को देखिए अगर आप SST पढ़ रहे है syllabus को देखिए physics पढ़ रहे है chemistry पढ़ रहे है mathematics पढ़ रहे है English पढ़ रहे है कोई भी subject पढ़ रहे है आप 12th class में है आप political science पढ़ रहे है history पढ़ रहे है geography पढ़ रहे है कोई भी subject आप सभी लोग पढ़ रहे है सबसे पहले syllabus को go through कीजिए कौन-कौन से chapters नहीं आएंगे कौन-कौन chapter के burden लागी कौन-कौन chapter का weight जादा है जैसा कि SST आप लोग जानते 10th class में काफी सारे chapters जो remove हो गए है जो है सीविस से की तरफ से हटा दिये गया है यानकि student लगों पर काफी जादा जो एक तरीके से burden कम कर दिया गया है तो हलाकि मैंने एक separate video मना ही हुए है SST के उपड जो है कौन-कौन से chapter नहीं आएंगे इस दोरान जो है बच्चे रटते हैं चीजों को समझने की कोशिश नहीं करते हैं उनका यह रहता है कि उनको reference book पता चल जाए reference book पढ़ लें या कोई guide मिल जाए और सब लोग पढ़ने लेकिन इसमें humble request you सबसे पहले आप लोगों क्या करना आपको anxiety complete करने anxiety का एक एक लाइन पढ़िए एक एक word पढ़िए anxiety को पढ़ना बहुत बहुत जरूरी है आप anxiety को पढ़ जाए यह देन उसके बाद कोई भी reference book आप लोग पढ़ सकते हैं anxiety पढ़ना बहुत बहुत जरूरी है आप सबी लोगों के लिए इसमें humble request you अगर आप लोग आप लोग पढ़ लेते हो कोई भी reference book उठाईए कोई भी और साथ-साथ आप अपने खुद भी नौर्स बना सकते हैं आप लोग फुद नौर्स मेकिंग कर सकते हैं ठीक है anxiety के important points आप लोग यानि एक तरीकर सिनिप्टिक नौर्स बना सकते हैं खुद भी important नौर्स बना सकते हैं जो आपके लिए exam time में बहुत ज़्यादा benefit रहेंग syllabus को देख सकते हैं और fourth point मैं आपको बता दिया कि चीजों को समझना है और नौर्स मेकिंग ज़रूरी ज़री है ठीक है thank you so much have a nice day